हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Shikhar study point पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं 30 महत्वपूर्ण क्वेश्चनों की। इसमें से जो सबसे ज़्यादा आपको प्रश्न देखने को मिलेंगे वो रहेंगे उत्तराखंड के, लगभग लगभग सोलह से सत्रह प्रश्न उत्तराखंड के रहेंगे, छह से सात प्रश्न रहेंगे हिंदी के और बाकी जो बच्चे प्रश्न वो रहेंगे जीके के। तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। आज जो आपका प्रश्न है वो है अंतर्राष्ट्रीय अजय पुरस्कार, अजय स्वर्ण पदक 2021 किसे दिया गया है, तो ये आपको बताना है। करंट अफेयर का यह प्रश्न है, एग्जाम में आ सकता है किसी न किसी, क्योंकि बहुत सारे एग्जाम होने वाले हैं तो किसी न किसी एग्जाम में ये प्रश्न आ सकता है। अंतर्राष्ट्रीय अजय अंतर्राष्ट्रीय अजय स्वर्ण पदक 2021 से किसे सम्मानित किया गया है, ये आपको बताना है। और जो दूसरा प्रश्न है वो मैं आपको खुद ही बताता हूँ, वो है विश्व खाद्य पुरस्कार 2021 किसे दिया गया है। विश्व खाद्य पुरस्कार 2021 दिया गया है शकुंतला हरक सिंह थिलस्टेट को। तो ये भी आपको बिल्कुल याद रखना है, कुछ ना कुछ एग्जाम में जरूर यहाँ से बनेगा। विश्व खाद्य पुरस्कार 2021 शकुंतला हरक सिंह थिलस्टेट को दिया गया है और आपको बताना है अंतर्राष्ट्रीय अजय स्वर्ण पदक 2021 किसे दिया गया है, ये आपको बताना है। अब बात करते हैं जो कल का प्रश्न था उसकी। कल का जो प्रश्न था, कत्यूरी मानसरोवर पत्रिका बलवंत मनराल के द्वारा निकाली गई थी और इन्होंने यहाँ पर लिखा है बलवंत मनराल द्वारा मुजफ्फरनगर कांड से प्रभावित होकर अपनी कविता पहाड़ के आगे भीतर पहाड़ को प्रकाशित करने के लिए मानसरोवर पत्रिका का संपादन किया था। ये इन्होंने यहाँ पर बताया। लगभग लगभग सभी ने बलवंत मनराल बलवंत मनराल सभी ने बताया हुआ है। कत्यूरी मानसरोवर इन्होंने बताया उन्नीस सौ नब्बे में इसका प्रकाशन किया था। महरूड़ी कस्तूरी मृग बागेश्वर में नहीं, पिथौरागढ़ में है, ये बागेश्वर में ही है। और कत्यूरी मानसरोवर पत्रिका ये बलवंत मनराल के द्वारा इसको निकाला गया था, तो ये आपको याद रखना है। अब बात करते हैं आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों की। पहला प्रश्न है, शुरुआत होगी हिंदी से, और पहला प्रश्न है, जो सर्वनाम वक्ता, श्रोता अथवा किसी अन्य व्यक्ति के लिए प्रयोग किया जाता है उसे क्या कहते हैं, ये आपको यहाँ पर बताना है। संभव संबंधवाचक सर्वनाम, पुरुषवाचक सर्वनाम, निजवाचक सर्वनाम या फिर अनिश्चयवाचक सर्वनाम। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा पुरुषवाचक सर्वनाम। जो सर्वनाम वक्ता, श्रोता अथवा अन्य किसी व्यक्ति के लिए प्रयोग किया जाता है उसे कहते हैं पुरुषवाचक सर्वनाम। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, दिए गए विकल्पों में से किशोर का समानार्थी आपको बताना है। किशोर का समानार्थी शब्द कौन सा होगा, किशोर का पर्यायवाची आपको बताना है। तरुण, कोलाहल, समर, समझदार या फिर पारिवारिक। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा किशोर, आपने बिल्कुल सही पहचाना होगा, तरुण हो जाएगा इसका, क्योंकि युवक, तरुण, किशोर ये सब पर्यायवाची समानार्थी हैं। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, तरुण, किशोर, तरुण।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस शब्द में गुण संधि है? तो ये आपको बताना है किस शब्द में गुण संधि है। चार ऑप्शन आपके सामने हैं, किस में गुण संधि है ये आपको यहाँ पर बताना है। हिमालय, इत्यादि, देवेंद्र या फिर तल्लीन। तो किस में गुण संधि है ये आपको यहाँ पर बताना है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा देव धन इंद्र, तो एक मात्रा आपको दिख रही होगी तो गुण संधि ए ओ आर, तो देव धन इंद्र ये हो जाएगा देवेंद्र, ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल सही उत्तर। इत्यादि में कौन सी संधि होगी, ये भी बहुत बार आता है एग्जाम में। इति धन आदि इसका संधि विच्छेद होगा और इसमें कौन सी संधि होगी, तो इसमें होगी यण संधि। हिमालय है हिमधन आलय, हिमधन आलय, इसमें कौन सी संधि होगी, तो इसमें कौन दीर्घ संधि होगी, जैसे विद्यालय, हिमालय, ये सब। और तल्लीन तत्धन लीन, इसमें कौन सी संधि होगी, तो ये व्यंजन संधि हो जाएगी, इसमें व्यंजन संधि। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा गुण संधि किसमें है, तो देवेंद्र में है, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, वह आया और मैं गया, गजब, वह आया और मैं गया, इस वाक्य में समुच्चय बोधक शब्द यहाँ पर आपको बताना है। तो समुच्चय बोधक शब्द यानी कि जो दो इन यहाँ पर जोड़ रहा होगा किसी न किसी चीज को, दो वाक्य को, आया गया और या वह, तो यहाँ पर बीच में और दिख रहा तो यही हो जाएगा हमारा सही उत्तर, वह आया और मैं गया, तो ये और जो हो जाएगा यही हो जाएगा हमारा समुच्चय बोधक, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही उत्तर। बाकी कुछ भी रह सकता है, वाक्य कोई भी रह सकता है, बाकी समुच्चय बोधक आपको पहचानना पड़ेगा एग्जाम में। बाकी वह आया और मैं गया, कुछ भी अलग तरह से वाक्य रह सकता है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, उस जगह का सभा होने जा रही है, उस जगह का सभा होने जा रही है, रेखांकित में कौन सा परसर्ग है, यानी कि परसर्ग जो है, परसर्ग यानी कि कारक चिन्ह को ही परसर्ग कहते हैं। किसी एग्जाम में ये भी बना था परसर्ग किसे कहते हैं, तो कारक चिन्ह को ही परसर्ग कहते हैं। तो इनमें से उस जगह पर जो सभा होने जा रही है उस पर रेखांकित शब्द में जो उस जगह है यहाँ पर कौन सा कारक है ये आपको यहाँ पर बताना। करण, संप्रदान, अधिकरण, उस जगह मैं पर, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा अधिकरण मैं पर, option number D, option number B हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही उत्तर, अधिकरण कारक होगा उस जगह का सभा सभा होने जा रही है, तो ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, इनमें से पश्चिमी हिंदी की बोली कौन सी नहीं है? तो इनमें से आपको बताना है पश्चिमी हिंदी की बोली कौन सी नहीं है। ब्रजभाषा, कन्नौजी, बुंदेली या फिर बघेली। जो लोग नए हैं उनके लिए थोड़ी दिक्कत हो सकती है, जो अनुभवी हैं उनके लिए बिल्कुल आसान क्वेश्चन है। ब्रजभाषा पश्चिमी, कन्नौजी पश्चिमी, बुंदेली ये भी पश्चिमी, बाकी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा हमारा बघेली। ये है पूर्वी हिंदी की बोली है बघेली, और अवधी बघेली और छत्तीसगढ़ी, ये सब पूर्वी हिंदी की बोलियां हैं। और यहाँ पर जो पश्चिमी हिंदी, ब्रजभाषा, कन्नौजी, ये बुंदेली, ये सब पश्चिमी हिंदी की बोलियां हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो ये आपको बताना है यहाँ पर इनमें से कौन सा वाक्य शुद्ध है। तो ये भी एग्जाम आया हुआ प्रश्न है।
उसने मुझे पास आने के लिए कहा, कौन सा वाक्य शुद्ध है? उसने मुझे पास आने को कहा, या फिर उसने मुझे पास आने को कहा, या फिर उसने मेरे को पास आने के लिए कहा। तो इनमें से आपको बताना कौन सा शुद्ध होगा। तो अभी तक आपने खुद भी पढ़ लिया होगा, मैंने भी आपको पढ़कर पढ़कर बता दिया है। तो जो सही लगा इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उसने मुझे पास आने के लिए कहा। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो ये भी प्रश्न एग्जाम में आया हुआ था। बाकी जो वाक्य शुद्ध शुद्ध से प्रश्न आते हैं ये इनको आपको एग्जाम में करने के लिए थोड़ी समझ होनी चाहिए, बाकी आप कर ले जाएंगे क्योंकि बहुत सारे हैं, आयोग कुछ भी वाक्य अपने हिसाब से बना सकता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है ये उत्तरकाशी, उत्तरकाशी और हिमाचल, वो यहाँ पर गायब हो गया, पता नहीं कहाँ चले गया है। उत्तरकाशी और हिमाचल प्रदेश की सीमा पर कौन सी घाटी स्थित है? तो ये आपको यहाँ पर बताना है, उत्तरकाशी और हिमाचल प्रदेश की सीमा पर कहाँ पर स्थित है? रूपकुंड की फूलों की घाटी, तो ये तो रूपकुंड फूलों की घाटी तो नाम से ही पता चल रहा है कि चमोली में है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा माझी वन फूलों की घाटी, ऑप्शन नंबर बी, जो कि उत्तर प्रदेश और हिमाचल प्रदेश की सीमा पर, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कहाँ मुगल सुलेमान सिको ने शरण ली थी? तो ये आपको यहाँ पर बताना है, मुगल राजकुमार सुलेमान सिको ने कहाँ शरण ली थी? नेपाल में, हिमाचल में, कुमाऊं में या फिर श्रीनगर गढ़वाल में। पहले कुमाऊं भी आया था लेकिन शरण नहीं मिल पाई थी, बाज बहादुर चंद था उस समय, क्योंकि सोलह सौ अट्ठावन में ही आया था, सोलह सौ अट्ठावन में, तो उस समय बाज बहादुर चंद था। तो श्रीनगर गढ़वाल इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल सही उत्तर। पृथ्वीपति शाह ने मुगल शहजादा या मुगल राजकुमार सुलेमान सिको को सोलह सौ अट्ठावन में शरण दी थी, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। और सुलेमान सिको को पकड़ने के लिए जो औरंगजेब था उस समय, क्योंकि औरंगजेब की मृत्यु हुई थी सत्रह सौ सात में, औरंगजेब ने सुलेमान सिको को पकड़ने के लिए जय सिंह को गढ़वाल भेजा था। फिर क्या हुआ, फिर ये हुआ कि मतलब जब सुलेमान सिको ने जय सिंह को इसको सुलेमान सिको को पकड़ने के लिए भेजा, तो फिर उसके बाद ये जो मेदिनी राय है जो पृथ्वीपति शाह के पुत्र, उन्होंने और जो एक राय सिंह है इनके द्वारा दिल्ली में सोलह सौ साठ में दिल्ली दरबार में पेश किया गया था फिर सुलेमान सिको को। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option number D, Srinagar Garhwal. अगला प्रश्न है, तुमड़िया डैम परियोजना स्थित है। तो ये भी एग्जाम प्रश्न आया हुआ था पहले, तुमड़िया डैम परियोजना स्थित है, तो सभी के सभी उधम सिंह नगर में है। ये जो ऑप्शन है यहाँ पर जैसे रुद्रपुर, किच्छा, जसपुर, काशीपुर, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा तुम तुमड़िया डैम, ये काशीपुर में, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही उत्तर। तुमड़िया डैम उन्नीस सौ इकसठ में इसका निर्माण योजना शुरू हुई थी।
तुमड़िया डैम काशीपुर, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड में कुली बेगार आंदोलन से संबंधित रजिस्टर का नाम क्या था? तो ये आपको यहाँ पर बताना है। उत्तराखंड में कुली बेगार आंदोलन से संबंधित रजिस्टर का नाम क्या था? जो कुछ अलग नाम होगा वही यहाँ पर इसका सही उत्तर होगा। अगर आप नए भी हैं तो कुली बेगार प्रथा, कुली बेगार प्रथा या फिर कुली बेगार अंत या फिर मैनुअल ऑर्डर या फिर मैनुअल ऑफ गवर्नमेंट ऑर्डर। तो आपने बिल्कुल सही टिक किया option number D, manual of government order. Uttarakhand में कुली बेगार संबंधित जो रजिस्टर का नाम था option number D, manual of government order. तो कुली बेगार के बारे में आप सभी को पता होगा इसका, जैसे तेरह चौदह जनवरी उन्नीस सौ इक्कीस को बद्रीदत्त पांडे, चिरंजी लाल, हरगोविंद पंत, बाकी बहुत सारे लोग थे, बहुत बड़ा इसका कि मतलब इतिहास है। तो तेरह चौदह जनवरी उन्नीस सौ इक्कीस को इसका अंत, वैसे जो, जो ऑफिशियली तौर पर है उन्नीस सौ तेईस में इसका अंत हुआ था। और बाकी जो रजिस्टर है, रजिस्टर का नाम था मैनुअल ऑफ गवर्नमेंट ऑर्डर। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, Himalaya action and research centre HARC की स्थापना हुई। तो इनमें से आपको बताना है, ये भी आपको परीक्षा वाणी में आसानी से मिल जाएगा। Himalaya action and research centre HARC की स्थापना हुई उन्नीस सौ अस्सी, पिचासी, बयासी या फिर अठासी। तो इसी तरह से ऑप्शन आपके सामने दिखेंगे एग्जाम में। तो यहाँ पर जैसे ए बी इधर है तो आपके सामने जो एग्जाम में प्रश्न रहेगा वो ए के बीच यहाँ पर बी रहेगा, यहाँ पर सी रहेगा, यहाँ पर डी, इस तरह से एग्जाम में रहेगा। तो मान लीजिए कि प्रश्न एग्जाम में आया हुआ है तो इसका सही उत्तर हो जाएगा उन्नीस सौ अट्ठासी में Himalaya action and research centre HARC की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठासी में हुई थी। कहाँ स्थित है? तो ये देहरादून में है। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा बिल्कुल सही उत्तर। ज़्यादातर जो है संस्थान आपको देहरादून में ही देखने को मिलेंगे। दोस्तों अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक लाइक जरूर से कर दीजिए, जाते जाते वीडियो को एक शेयर भी जरूर करेगा। अगर आपने ये, क्योंकि ये सीरीज हमारी हर रोज आती है और पार्ट नहीं देखें तो प्लेलिस्ट में आपको आसानी से मिल जाएंगे। अभी आपको सजेशन में कोई ना कोई वीडियो भी जरूर आ रही होगी, आप वहाँ से भी देख सकते हैं। अगला प्रश्न है कार्बेट, ये आप समझ गए होंगे यहाँ पर कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान, थोड़ा यहाँ पर ये पता नहीं कहाँ गायब हो गया। कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान किन दो नदी तटों के मध्य स्थित है? अब गंगा कोसी, अब गंगा खैर कोसी तो मान भी लेंगे लेकिन गंगा बहुत दूर है, कोसी काली, तो कोसी तो हो जाएगी लेकिन काली ने, क्योंकि काली पिथौरागढ़ में तो काली बहुत दूर है, कोसी है पर यमुना यहाँ पर, क्योंकि यमुना बहुत दूर है तो जैसे यमुना उत्तरकाशी देहरादून यहाँ, लेकिन ये बहुत दूर है, तो इसका क्षेत्र हो जाएगा रामगंगा और कोसी कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान दो नदी तटों के मध्य स्थित है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही उत्तर। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। और कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना उन्नीस सौ छत्तीस में हुई थी, प्रवेश द्वार ढिकाला है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
अगला प्रश्न है, कौन सा त्यौहार महासु देवता का त्यौहार है जो कि महासु देवता के स्नान के अवसर पर भाद्र मास में मनाया जाता है? पहली बात तो ये कि जो त्यौहार है भाद्र मास में मनाया जाता है और महासु देवता का त्यौहार है, स्नान कराया जाता है अवसर पर। तो स्नान कहाँ कराया जाता है? तो टोंस नदी में कराया जाता है, टोंस नदी में, क्योंकि यहाँ पर दिया है कि प्रश्न महासु देवता के स्नान के अवसर पर भाद्र मास में मनाया जाता है। तो टोंस नदी में स्नान कराया जाता है, भाद्र माह में ही लगता है, सितंबर के समय लगभग, जैसे अगस्त सितंबर। तो कौन सा है? तो इसका क्षेत्र हो जाएगा जागड़ा, ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल सही उत्तर। बाकी नुनाई भी इन्हीं का त्यौहार है जौन सारियों का, तो इसका क्षेत्र हो जाएगा जागड़ा, ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल सही उत्तर यहाँ पर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एशियाई खेल में स्वर्ण पदक प्राप्त करने वाले प्रथम उत्तराखंडी कौन है? तो ये आपको यहाँ पर बताना है। जसपाल राणा, हरीश चंद्र रावत, माया टमटा या फिर पदम बहादुर मल्ल। तो माया टमटा की बात करें तो माया टमटा भारत और उत्तराखंड की पहली महिला मेजर जनरल हैं। हरीश चंद्र रावत ये पहले पर्वतारोही रहे। जसपाल राणा गोल्डन बॉय, निशानेबाजी से इनका संबंध है। जसपाल राणा गोल्डन बॉय, बाकी इनके भाई बहन सभी इसी से संबंधित रहे हैं। गोल्डन बॉय जसपाल राणा, इसका क्षेत्र हो जाएगा पदम बहादुर मल्ल, ये देहरादून से संबंधित थे। पदम बहादुर मल्ल एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक, इसका क्षेत्र हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हमारा। और उन्नीस सौ बासठ में इनको अर्जुन पुरस्कार दिया गया था। बाकी ये बहुत आपको लग रहा होगा कि उन्नीस सौ बासठ में इनको अर्जुन पुरस्कार मिला है तो बहुत पुराने रहे होंगे, तो बहुत पुराने हैं ये। तो इसका सूत्र हो जाएगा Padam Bahadur Malla, option number C. अगला प्रश्न है, उत्तराखंड का एकमात्र मंदिर जिसके कपाट रक्षाबंधन के दिन खुलते हैं और बंद होते हैं, तो ये आपको बताना है। अंजनी मंदिर यौली में, वंशी नारायण मंदिर, उमा मंदिर, लाटू मंदिर, सभी बाकी चमोली के ही हैं सब लगभग लगभग। तो इसका उत्तर हो जाएगा उत्तराखंड का एकमात्र मंदिर जिसके कपाट रक्षाबंधन के दिन ही खुलते हैं, तो वंशी नारायण मंदिर। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, रक्षाबंधन के दिन खुलते हैं और उस दिन बंद होते हैं, तो वंशी नारायण मंदिर जो कि चमोली में स्थित है, तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, उत्तराखंड राज्य विज्ञान एवं औद्योगिक परिषद का गठन किया गया। तो ये आपने थंबनेल में देखा होगा इस प्रश्न को, 2004 में, 2003 में, 5 में या फिर इनमें से कोई नहीं। तो उत्तराखंड राज्य विज्ञान एवं औद्योगिक परिषद का गठन कब किया गया? तो वर्ष 2005 में, देहरादून में स्थित है। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। उत्तराखंड राज्य, उत्तराखंड राज्य विज्ञान एवं औषधि सॉरी उत्तराखंड विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी परिषद 2005 में, और यूसेक भी की स्थापना भी 2005 में हुई थी। उत्तराखंड अंतरिक्ष उपयोग केंद्र यूसेक 21 सितंबर 2005 को इसकी स्थापना हुई थी यूसेक की, वो भी देहरादून में ही है। बाकी उत्तराखंड राज्य विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी परिषद तो ये 2005 में।
अगला प्रश्न है, बाल गंगा सहायक नदी है, भागीरथी की, भिलंगना की, मंदाकिनी या पिंडर की। तो इस तरह से जब एग्जाम में आते हैं तो सभी सभी आपको लग रहा होगा कोई भी हो सकता है एग्जाम जिन्होंने नहीं पढ़ा है प्रश्न उत्तर इसका। तो बाल गंगा ये भिलंगना की सहायक है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, प्रोग्रामिंग हेतु विकसित प्रथम भाषा कौन सी थी? पास्कल, बेसिक, कोबोल, फोर्टोन। तो ये सभी सभी भाषाएं हैं कंप्यूटर की, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा फोर्टोन। फार्मूला ट्रांसलेशन जो फोर्टोन है यही थी प्रथम जो प्रोग्रामिंग हेतु विकसित भाषा, और इसका विकास किया था जॉन बेकस ने। जॉन बेकस ने इसका विकास किया था फार्मूला ट्रांसलेशन, तो फोर्टोन ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म का मिलान सही नहीं है? लॉर्ड डलहौजी राज्य अपहरण नीति एक नंबर के लिए भी आता है, राज्य अपहरण नीति किसने की थी लागू, ये सब। लॉर्ड डलहौजी राज्य अपहरण नीति बिल्कुल सही है। Lord Minto Indian council act उन्नीस सौ नौ, तो ये भी बिल्कुल सही है। लॉर्ड वेलेजली सहायक संधि तो बहुत ज़्यादा चर्चित वेलेजली सहायक संधि, बाकी तीन सही हैं। तो वर्नाकुलर प्रेस एक्ट अठारह सौ अठहत्तर तो सही है, लेकिन यहाँ पर कर्जन ना हो करके हम कर देंगे यहाँ पर लिटन, लिटन कर देंगे तो ये हो जाएगा सही। बाकी लिटन वर्नाकुलर प्रेस एक्ट अठारह सौ अठहत्तर तो ये बिल्कुल आप याद रखिएगा। वेलेजली की सहायक संधि बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है। Lord Minto Indian council act उन्नीस सौ नौ और लॉर्ड डलहौजी, लॉर्ड डलहौजी राज्य अपहरण नीति तो ये भी बहुत ज़्यादा चर्चित है। अगला प्रश्न है, श्रीलंका पर विजय प्राप्त करने वाला चोल वंश का सबसे पहला राजा कौन था? तो इनमें से आपको बताना है श्रीलंका पर विजय प्राप्त करने वाला चोल वंश का प्रथम राजा कौन था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा राजेंद्र प्रथम, पहले चोल राजा जिन्होंने श्रीलंका पर विजय प्राप्त किया था, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही उत्तर। और राजेंद्र चोल ने गंगई कोंड चोल की उपाधि भी धारण की थी, तो गंगई कोल्ड, गंगई कोण चोल की उपाधि भी इन्होंने धारण की थी राजेंद्र प्रथम ने। और श्रीलंका पर विजय प्राप्त करने वाले पहले शासक राजेंद्र चोल, ये जो राजेंद्र प्रथम है, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, अठारह सौ चौवन से अठारह सौ छप्पन में क्रीमन, क्रीमियन युद्ध किन के बीच लड़ा गया था? तो ये आपको बताना है। अठारह सौ चौवन से अठारह सौ छप्पन में लड़ा गया था क्रीमियन युद्ध किन के बीच? रूस और तुर्की, यूएसए इंग्लैंड, इंग्लैंड फ्रांस या फिर रूस और जापान। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा रूस और तुर्की के बीच लड़ा गया था अठारह सौ चौवन और अठारह सौ छप्पन के बीच में क्रीमियन का युद्ध, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान का अनुच्छेद आर्टिकल एक भारत को क्या घोषित करता है? एक राज्य संघ, एक संघीय राज्य, एक अर्धसंघीय नहीं, एकात्मक नहीं।
एक संघीय राज्य या फिर एक संघीय राज्य, तो इनमें ही टक्कर है, पर इसका सही उत्तर हो जाएगा, जैसे आपने पढ़ा होगा कि राज्यों का एक संघ है, तो एक राज्य संघ हम करेंगे ऑप्शन नंबर ए। भारतीय संविधान का आर्टिकल अनुच्छेद एक जो है ये भारत जो है ये राज्यों का संघ है, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही उत्तर। एक राज्य संघ लिखा है तो इस तरह से एग्जाम में आया हुआ था, वैसे आपने पढ़ा होगा राज्यों का एक संघ है, तो इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से भारत का कौन सा राज्य अंतर्राष्ट्रीय थल सीमा साझा नहीं करता है? जम्मू कश्मीर सबसे ऊपर, आपको भली भांति पता है जम्मू कश्मीर बिल्कुल करता है। उत्तर प्रदेश भी लगा हुआ है नेपाल से, ये सब बिहार भी लगा हुआ है नेपाल से, तो मध्य प्रदेश बिल्कुल बीच में है, तो आपको भली भांति पता है। तो यही थल सीमा साझा नहीं करता, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका सही उत्तर। अगला प्रश्न है, तेंदुलकर समिति का गठन किसके लिए किया गया था? बेरोजगारी को मापने के लिए, विकास दर नहीं, गरीबी को मापने के लिए किया गया था। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका सही उत्तर, तेंदुलकर समिति। तेंदुलकर समिति गरीबी को मापने के लिए ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही उत्तर। और तेंदुलकर समिति ये सुरेश तेंदुलकर के नाम पर थी, और कब, क्योंकि सुरेश जो जिसके नाम पर होती है तेंदुलकर समिति, तो 2009 में ये आई थी सुरेश तेंदुलकर समिति, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका सही उत्तर। इनके अनुसार जो प्रतिमाह उपभोग की दर है ग्रामीण क्षेत्र में 816 और शहरी क्षेत्र में 1000 रुपये, ये इन्होंने बताया था। तो इसका क्षेत्र हो जाएगा गरीबी को मापने के लिए ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, रघुनाथ मंदिर देवप्रयाग। पहली बात तो ये रघुनाथ मंदिर कहाँ है? देवप्रयाग प्रश्न में ही है। किस पंवार शासक की मृत्यु हुई थी? उपेंद्र शाह, जयकीर्त शाह, ललित शाह, श्याम शाह। तो श्याम शाह की तो हुई थी अलकनंदा में डूबने से, ललित शाह ये इनकी मृत्यु हुई थी मलेरिया से, और बाकी जयकीर्त शाह इसके सही उत्तर हो जाएंगे ऑप्शन नंबर बी। रघुनाथ जो देवप्रयाग मंदिर है, पंवार शासक की मृत्यु हुई थी जयकीर्त शाह की, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही उत्तर। द्रविड़ शैली में है देवप्रयाग रघुनाथ मंदिर, देवप्रयाग काफी पवित्र जगह है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस जनपद में सिक्खों का पवित्र तीर्थ स्थल मीठा रीठा साहिब स्थित है? बागेश्वर, चंपावत, पिथौरागढ़ या फिर देहरादून। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा चंपावत में, ऑप्शन नंबर सी। लधिया एवं राटिया नदी इधर है। मीठा रीठा साहिब जो गुरुद्वारा बना था 1960 में ही बना था इधर, और मीठे रीठे इधर इधर होते हैं, वो प्रसाद के रूप में इधर मिलता है। तो इसका क्षेत्र हो जाएगा चंपावत में, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, पीला पानी नामक स्थान किस जनपद में स्थित है? नैनीताल, बागेश्वर, उधम सिंह नगर, पिथौरागढ़। तो पीला पानी नामक स्थान जो है ये कहाँ स्थित है? तो ये है नैनीताल में, ऑप्शन नंबर ए। इसी से मिलता जुलता छीणा पानी कहाँ है? तो अलग अलग है, जैसे पीला पानी नैनीताल में है, छीणा पानी कहाँ है? तो छीणा पानी चंपावत में है। लीला ढूंगी नामक प्रसिद्ध स्थान कहाँ है? तो ये भी आपको देखने को मिलेगा बद्रीनाथ में। तो इस तरह से कुछ भी चीज़ें एग्जाम में इस तरह से पूछी जाती हैं। तो इसका क्षेत्र हो जाएगा पीला पानी नामक स्थान नैनीताल में।
अगला क्वेश्चन है, सुंगौली की संधि किस किस के बीच हुई थी? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा संगौली की संधि गार्डनर बमसा, गार्डनर भीमसेन नहीं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, गार्डनर और बमसा के बीच हुई थी संगौली की संधि। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। बाकी नेपाल सरकार ने संगौली की संधि को स्वीकार किया था 4 मार्च 1816 को। 4 मार्च 1816 को नेपाल सरकार ने इसको स्वीकार किया था संगौली की संधि को। गार्डनर और बमसा के बीच हुई थी 1815 में। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही उत्तर। अगला क्वेश्चन है, अग्निसंभव रचना किसकी है? अग्निसंभव रचना किसकी है? गोविंद चातक, लीलाधर जगुड़ी, विद्यासागर नौटियाल। तो इनमें से आपको बताना अग्निसंभव है हिमांशु जोशी की, हिमांशु जोशी की। और समय साक्षी भी इन्हीं का है, समय साक्षी है हिमांशु जोशी। अग्निसंभव हिमांशु जोशी तो इन्हीं का है, तो इसका क्षेत्र हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। लीलाधर जगुड़ी को व्यास सम्मान 2018 में मिला था अनुभव के आकाश में चांद के लिए। अगला प्रश्न है, अनुभव के आकाश में चांद के लिए तो इनको साहित्य अकादमी मिला था। जितने लोग उतने प्रेम के लिए इनको मिला था व्यास सम्मान। मुझे लगा कुछ ना कुछ गड़बड़ हो रही है, तो इसका क्षेत्र हो जाएगा अग्निसंभव हिमांशु जोशी। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड में कौन सा एक प्रकार का वन नहीं पाया जाता है? अल्पाइन, कोणधारी, शीतोष्ण पतझड़ या फिर उष्ण सदाबहार। तो वन अल्पाइन तो पाए जाते हैं, कोणधारी भी पाए जाते हैं, शीतोष्ण पतझड़ ये भी पाए जाते हैं, उष्ण सदाबहार वन उत्तराखंड में ये नहीं पाया जाता, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल सही उत्तर। तो दोस्तों ये थे आज के हमारे 30 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। बाकी कल को मिलेंगे एक धमाकेदार वीडियो में। बाकी आप बुक से पढ़ते रहिए, तैयारी करते रहिए, जहाँ से जो मिल रहा है आप पढ़ लीजिए, क्योंकि अभी आपके लिए ज़रूरी है कि आपका सिलेक्शन बहुत ज़रूरी है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा उष्ण सदाबहार। बाकी लीलाधर जगुड़ी के बारे में वो मैंने आपको आगे पीछे बता दिया था। जितने लोग उतने प्रेम के लिए इनको व्यास सम्मान मिला था 2018 में। अनुभव के आकाश में चांद के लिए साहित्य अकादमी मिला था उन्नीस सौ सतानबे में। तो अग्निसंभव हिमांशु जोशी। दोस्तों ये थे आज के क्वेश्चन, बाकी मिलेंगे बहुत जल्दी। Thank you friend, thank you so much.